हेलो स्टूडेंट्स, हमारे यूट्यूब के चैनल पर आपका एक बार फिर से मोस्ट वेलकम है। तो आज हम रोज़ाना की तरह आपके लिए एक और रोचक बात लेकर के आए हैं। जैसा कि भौतिक विज्ञान में इस बारे में बहुत लोग गलतियाँ करते हैं और बहुत सारे टीचर्स भी इस पर ध्यान नहीं देते हैं। तो आज की टॉपिक पहले जानिए हमारा क्या है, मात्रकों को लिखने का सही तरीका। वास्तव में हम जानते नहीं हैं सही से और बहुत सारी चीज़ें गलतियाँ करते हैं और टीचर लोग ध्यान नहीं देते हैं और हमारी ये गलतियाँ आगे मतलब बढ़ती जाती हैं और यही क्रम चलता रहता है, सभी लोग यही सीखते रहते हैं तो फिर सब गलती सीखते रहते हैं। तो मैं किसी के ऊपर क्लेम नहीं कर रहा, बस मैं कह रहा हूँ कि खाली ध्यान देने की बात है। इन छोटी-छोटी बातों को जान करके आप आज बेहद ही भौतिक विज्ञान या किसी भी चीज़ के मात्रा लिखने के लिए अपने आप को बहुत ही गुड फील करोगे, क्योंकि ये सारी बातें आपको मतलब कि लगभग लगभग नहीं बताई जाती हैं। तो आज चलिए शुरू करते हैं बिना देर करे हुए इस टॉपिक को। तो आज की टॉपिक हमारी आप देख रहे हो ना कि मात्रकों को लिखने का सही तरीका। आज से जान जाओगे आप सभी लोग कि कैसे लिखा जाता है। और ये वाला वीडियो आप सभी विद्यार्थियों को शेयर करेंगे ताकि कोई भी विद्यार्थी इस ज्ञान से अछूता ना रहे, सबको समझ में आ जाए कि हाँ हम मतलब कि क्या सही करते हैं और क्या गलत करते हैं। तो आप इस वीडियो को शेयर करना मत भूलिएगा। अब देखिए चलते चलिए चलते देखते हैं कहता क्या है टॉपिक हमारा। देखिए पहली बात तो यही है कि किसी भी राशि के मात्रक के लिए उन्हीं संकेतों का प्रयोग करो जो मान्य है। मतलब कि किसी भी राशि का मात्रक आप जानते हो वास्तव में सात मूल मात्रक होते हैं। अगर मैं बताऊं तो मूल मात्रक में लम-, मतलब कि पहले सात मूल राशियां होती हैं, लंबाई, द्रव्यमान, समय, विद्युत धारा, ताप, ज्योति तीव्रता और पदार्थ का परिमात्रा बोलते हैं उसको, या पदार्थ का परिमाण बोलते हैं। तो लंबाई का मात्रक मीटर होता है, पहली बात जान लो आप। लंबाई का मात्रक क्या होता है, मीटर होता है, तो उसका संकेत होता है स्मॉल एम, ठीक है ना। और द्रव्यमान का मात्रक होता है किलोग्राम, तो इसका होता है केजी। ध्यान दीजिएगा हमारी बात का, मैं बहुत ही डीप में चलने वाला हूँ। और समय का मात्रक सेकंड होता है, तो इसका मात्रक होता है, इसको संकेत होता है स्मॉल एस। और विद्युत धारा का मात्रक एम्पियर होता है, तो यहाँ पे होता है कैपिटल ए होता है, ध्यान दीजिएगा कैपिटल ए होता है। और ताप का होता है केल्विन, तो यहाँ पे होता है कैपिटल के, ध्यान दीजिएगा कैपिटल के है ताप का केल्विन। और ज्योति तीव्रता का होता है कैंडेला, कैंडेला का होता है स्मॉल सी और स्मॉल डी होता है। और पदार्थ की मात्रा का होता है मोल, इसको बोलते हैं एम ओ एल। और आगे दो हमारे पास संपूरक मात्रक होते हैं, जैसे कोण का होता है रेडियन, तो उसको दिखाते हैं R small R A D होता है। और है हमारे पास स्टेरेडियन, ठोस कोण यानी घन कोण का स्टेरेडियन होता है स्मॉल एस और स्मॉल आर, ठीक है ना। तो ये सारी बातें आपको पता होनी चाहिए। तो मैंने क्या बोला, किसी भी राशि के मात्रक के लिए उन्हीं संकेतों का प्रयोग करो जो मान्य है, मतलब कि यही सारी चीज़ें हमारी मान्य है, ध्यान दीजिएगा यही सारी चीज़। इसके अलावा आप कुछ भी लिखने का प्रयास ना करिए, वरना आपका मात्रक गलत हो जाएगा और कन्फर्मली गलत हो जाएगा। कोई भी मतलब कि मतलब कि कोई भी टीचर आपका यह चीज़ गलत कर सकता है, आप कुछ कह नहीं सकते, क्योंकि ये तरीका होता है लिखने का। तो चलिए देखते हैं दूसरी रोचक बात क्या है इसमें, और आप हमको बता दें कि comment box में फटाक से कि कैसा आपको वीडियो हमारा लग रहा है, अब कैसा मतलब कि किस प्रकार से आपके लिए यूजफुल रहा है। तो देखते हैं सेकंड टॉपिक क्या कहता है। सेकंड है मात्रक को बहुवचन में बनाने के लिए, आप देख रहे हो ना, मात्रक को बहुवचन में बनाने के लिए संकेत के अंत में यस या ई एस नहीं जोड़ा जाता है। मैंने क्या बोला, मात्रक को बहुवचन में बनाने के लिए संकेत के अंत में यस या ई एस नहीं जोड़ा जाता है। एग्जाम्पल देखो, मैंने लिखा यहाँ पे, मान लो फाइव के जी है, तो बच्चा सोचता है कि पाँच किलोग्राम यार पाँच एक से ज़्यादा होता है तो बहुवचन में आ जाता है। तो फाइव के जी को सोचता है कि क्या मैं फाइव के जी एस लिख सकता हूँ, तो यह बिल्कुल बात गलत है। मतलब कि मात्रकों के जो संकेत होते हैं उनका बहुवचन होता ही नहीं है, चाहे फाइव के जी हो चाहे सौ के जी हो। तो देखो मैंने क्या लिखा है, फाइव के जी को फाइव के जी लिखा जाएगा, फाइव के जी एस नहीं। ऐसे मीटर मान लो दस मीटर है तो ऐसा नहीं कि आप मी-, दस मीटर बहुवचन है तो ऐसे एम एस लगा दो, एक गलत है, रॉन्ग है, मीटर ही रहेगा। तो यह जानकर आपको कैसा लगा हमको फटाक से बताएं। आप चलते हैं तीसरे वाले टॉपिक पे। तीसरा क्या कहता है, मात्रक के अंत में कभी फुल स्टॉप नहीं दिया जाता है। मात्रकों के अंत में कभी फुल स्टॉप नहीं दिया जाता है। अब ऐसा नहीं कि आप मीटर लिख रहे हो तो मीटर के बाद में बिंदी लगा दो, किलोग्राम लिख रहे हो तो किलोग्राम के अंत में बिंदी लगा दो, ये बिल्कुल गलत है, बिल्कुल गलत है। मात्रकों के अंत में कभी फुल स्टॉप नहीं दिया जाता है, ये बात जान दो। आप साइंटिफिक मेथड लिखने का मैं बता रहा हूँ आपको। अब चलते हैं चौथे वाली बात पे। तो पहले इसको जान लो ना, हाँ, मतलब कि बिंदी नहीं लगाना, अंत में बिंदी मत लगाना। कैंडेला लिखना है ना तो सी डी लिखो, अंत में बिंदी नहीं लगाना, ये सही है, बिंदी कभी नहीं लगाना। ये मत सोचना कि हमको बात पूरा करना तो बिंदी लगा देंगे हो जाएगा, नहीं, वो मात्रक लिखने के लिए सारी बातें वो गलत है, बिंदी कभी नहीं लगाने की, फुल स्टॉप कभी नहीं लगने वाला। तो चौथी बात देखते हैं क्या कहता है, किसी भी मात्रक को लिखने के लिए पूरा नाम तथा संकेतों को मिलाकर नहीं लिखा जाता। ये जान लीजिए कि किसी भी मात्रक को लिखने के लिए पूरा नाम तथा संकेतों को मिलाकर नहीं लिखा जाता है।
जैसे वेग के मात्रक मीटर प्रति सेकंड, आप जानते हो वेग का मात्रक क्या होता है, मीटर पर सेकंड होता है ना। तो ऐसा बिल्कुल नहीं कि आप मीटर पूरा लिखो और संकेत में स्मॉल एस लिख दो, ये मीटर पूरा और इसका संकेत मतलब समय का होता है, एस होता है ना स्मॉल वाला, तो ये बात गलत है, ये बिल्कुल गलत है, ये रॉन्ग है। आपको लिखना है तो चाहे लिखो ए वाला मीटर प्रति सेकेंड, यानी कि दोनों संकेत ही रहे, और या तो दोनों मतलब कि पूरा नाम ही रहे। लेकिन यह बात गलत है कि आप मतलब कि जल्दीबाजी में इसको मिला दो इसको मिला दो, अब जल्दीबाजी में इनको इनको मिला नहीं सकते, बिल्कुल गलत है। या तो आप ऐसे लिखो दोनों को संकेत में लिखो, या तो आप दोनों को मतलब कि पूरा नाम लिखो। तो चलते हैं पांचवें वाले टॉपिक पर। पांचवा क्या कहता है, मात्रक के संकेत का प्रथम अक्षर अंग्रेजी के छोटे अक्षर से लिखा जाता है। और मैं बता दूं एम्पियर और केल्विन को छोड़ करके, एम्पियर और एम्पियर और केल्विन को छोड़ करके जो हमारे लिखने के तरीके हैं ना, वो हमेशा स्मॉल लेटर से लिखे जाते हैं। मैंने क्या बोला कि हमेशा मात्रा का ही नहीं कि अब पांच जल्दीबाजी में क्या बच्चा करता है, फाइव मीटर को ऐसे लिखता है, फाइव मीटर, ये बिल्कुल गलत है। ये कैसे होगा, फाइव मीटर होगा। मान लो फाइव कैंडेला आपको लिखना है तो फाइव कैंडेला ऐसे कभी नहीं, गलती से भी मत करना, यह भी गलत है। और कोई ऐसे लिखता है तो यह भी गलत है। तो मतलब कि ये छोटा दोनों होता है ना, तरीका यही है कि दोनों छोटा ही रहेगा। पर मतलब कि मात्रक के संकेत का प्रथम अक्षर हमेशा प्रथम मतलब कि जो लिखने का तरीका जो मैंने आपको शुरुआत में बताया वही हमेशा रहेगा। ये नहीं कि आप बड़ा लेटर कर दो, बिल्कुल तरीका गलत करते हो, जान जाओ आप। ये सब मतलब कि बहुत ही रोचक बातें हैं और बहुत ही ज्ञानदायी बातें हैं, और आपको हमको लगता है कि समझ में आ भी रहा होगा। तो चलते हैं छठे वाले टॉपिक पर। क्या कहता है, मात्रक के संकेत को अंग्रेजी के बड़े अक्षर से तभी लिखा जाता है जब मात्रक किसी वैज्ञानिक के नाम से संबंधित है। अब मात्रक का संकेत मान लो कुछ मात्रक हमारे पास व्युत्पन्न होते हैं ना, जो मैंने शुरू में बताया आपको मूल मात्रक बताया व्युत्पन्न। अच्छा मान लो बल का मात्रक क्या होता है, बल का मात्रक आप सभी जानते हो कि बल का मात्रक होता है न्यूटन, तो न्यूटन वैज्ञानिक नाम है, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा कैपिटल एन, ए कैपिटल रहेगा। वैज्ञानिक नाम से जब भी आप इंडिकेट करोगे तो हमेशा कैपिटल ए लिखोगे। और मान लो शक्ति का मात्रक वाट होता है यहाँ पे, तो वाट वैज्ञानिक का नाम हुआ है तो वैज्ञानिक का नाम है तो इसको कैपिटल डब्ल्यू ए लिखोगे, ठीक है ना, कभी गलती मत करना। और चलते हैं आज के अंतिम टॉपिक पर। क्या कहता है, यदि मात्रक वैज्ञानिक के नाम से संबंधित हो तो उसे पूरा लिखने में अंग्रेजी के छोटे अक्षरों का प्रयोग किया जाता है। और मान लो आप अंग्रेजी में लिखना चाहते हो और मतलब मात्रक, जैसे बल का मात्रक क्या है, न्यूटन है, तो आपका मन करता है पूरा लिखने का, तो आपका मन अगर पूरा लिखने का करता है ना, तो एक बात जान लो, कभी ए, ए मत लिखना, ए गलत हो जाएगा। ऐसे मत लिखना कि नाम है तो पहला बड़ा कर दो, ए मात्रक के लिखने का तरीका नहीं है, ये गलत है।
मात्रक लिखने का तरीका है कि पहला अक्षर तो कन्फर्मली क्या रहेगा, स्मॉल लेटर ही रहेगा और बाद वाले भी स्मॉल लेटर ही रहते हैं। आप समझिएगा हमारी बात को, मैंने क्या बोला, मैंने क्या बोला कि ये वाला पहला लेटर तो कभी भी कैपिटल मत करना मात्रक लिखने में, बिल्कुल गलत हो जाएगा। आप जानते हो अगर वैज्ञानिक का नाम है मात्रक में और उसको पूरा आप लिखना चाहते हो तो पहला लेटर और सब लेटर इसके छोटे ही होते हैं, जान जाओ इतना आप, सारे लेटर क्या होंगे, खास करके पहला वाला छोटा रहेगा। तो ये वाला वीडियो आप बताओ हमारा आपको कैसा लगा, आपके लिए कितना यूजफुल रहा, आप हमको comment box में अवश्य बताएंगे, ताकि हम ऐसे ही बढ़िया बढ़िया जानकारियाँ आपके लिए लेकर के आएँ। और ध्यान रहे कि इस वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को subscribe करना मत भूलिएगा, क्योंकि ऐसे ऐसे वीडियो आपके पास आने वाले हैं जो आपके लिए बेहद महत्वपूर्ण होने वाले हैं और आप जो आपको मतलब कि एक गुड फीलिंग कराएंगे। कभी भविष्य में आप teaching का काम करते हैं तो अपने विद्यार्थियों को ये सारी बातें बता करके आप उनके लिए बेहतर बन सकते हैं और उनको बेहतर बना सकते हैं। तो अब मिलेंगे फिर बच्चों अगले वीडियो में आपसे और कुछ रोचक जानकारियों के साथ मिलेंगे। तब तक के लिए आप पढ़ते रहो और छुट्टियों का आनंद लेते रहो। All the best.